जिस दिन आपका काम आपके मूड से ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा, उस दिन दोस्तों आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो जो है वो रोजगार पे आधारित रहने वाली है और आज हम लघु उद्योग के बारे में बात करेंगे और आज हम पहुँच गए हैं पटना के Armind Industries में। दोस्तों आज की वीडियो जो है वो पाउच पैकिंग मशीन से संबंधित रहने वाली है और ये आप देख सकते हैं कि कितने छोटे से स्पेस में ये मशीन को आप लगा के और एक अच्छा सा आप स्वरोजगार स्थापित कर सकते हैं और आत्मनिर्भर बन सकते हैं। आज इसी के बारे में तमाम तरह की जानकारी हम लेने की कोशिश करेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे कि पाउच पैकिंग मशीन में कितने टाइप्स के ये मशीन्स आती हैं, क्या क्या रॉ मटेरियल्स इस्तेमाल होते हैं, कितनी बिजली की खपत है, तमाम तरह की जानकारी हम यहाँ के जो फाउंडर हैं रंजीत सर, उनसे लेने की कोशिश करेंगे। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
बहुत बहुत सर स्वागत है आपको हमारे यहाँ भी, हमारे Armind Industry में बहुत स्वागत है आपका।
जी आज सर क्या बता रहे हैं आप?
आज सर एक ऐसा मशीन के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका प्रोडक्ट आपको हर घर में यूज होता है, हर मोहल्ले में यूज होता है, हर जगह यूज होता है। तो आज जिसका, जिस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं वो पाउच, पाउच पैकिंग। मतलब आप इस मशीन को लगा करके आप मसाला, नमकीन, कुरकुरे, लेज, पप्स कुछ भी पैक कर सकते हैं। मतलब ऐसा ही मशीन लगा करके आप, बाकी आपको जैसा मशीन लगाना है उसका जानकारी हम देंगे। आपको जैसी ज़रूरत है, जो आपको प्रोडक्ट तैयार करना है उसके हिसाब से हम मशीन बना करके देंगे आपको।
सबसे पहले सर अब बात करते हैं कि जैसे ये पाउच पैकिंग मशीन है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मशीनें आती होंगी, तो उसके बारे में और उसके रेंज के बारे में बताइए।
सर हमारे यहाँ जो मशीन है आपको पाउच पैकिंग की, उसमें आपको एक FFS Machine आता है, एक Pneumatic Machine आता है, एक आपको fully Pneumatic Machine आता है, एक आपको कॉलर टाइप की मशीन होती है। अब आपको डिपेंड करता है कि आपको क्या प्रोडक्ट लॉन्च करना है। तो सबसे मेन बात ये होता है कि आपको पैक क्या करना है और कितने ग्राम से कितने ग्राम पैक करना है, उसी के हिसाब से हम मशीन का डिटेल्स बताते हैं। बाकी आपको मशीन चार तरह का आता है हमारे पास, पाउच पैकिंग का मैन्युफैक्चरिंग हमारा है और आपको चार तरह का मशीन हम बनाते हैं। बाकी आपको ज़रूरत के हिसाब से कैसा प्रोडक्ट लॉन्च करना है उसके हिसाब से हम आपको मशीन रेडी करके देंगे।
जी सर, तो जैसे आप बताइए चार टाइप्स की मशीन, तो वो उसमें बताइए सर कि कौन-कौन किस-किस तरह का प्रोडक्ट किस-किस मशीन से तैयार होता है।
हम्म। देखिए, जो कच्चा आइटम होता है वो आप FFS Machine से, नॉर्मली FFS Machine से ख़रीद के आप पैक कर सकते हैं। कच्चा आइटम इन द सेंस कि चाय पत्ती हो गया, आपको गुटखा हो गया, पान मसाला हो गया, फिर आपको मसाल, मसाला हो गया, धनिया, हल्दी पाउडर, जीरा, कुछ भी आप खड़ा हल्दी धनिया पाउडर कुछ भी, तो ये इस FFS Machine से यूज़ होता है। बाकी आपको Pneumatic Machine में जो होता है खाने वाला आइटम यूज़ होता है, जिसमें एयर कंप्रेसर डलाता है, जैसे हवा, जैसे देखिए ये पाउच है आपका, तो देखिए इसमें हवा है, ठीक है, तो ये हवा जो है इसमें डाला जाता है नाइट्रोजन और एयर कंप्रेसर दोनों का हवा इसमें, क्योंकि ये फूड आइटम है, अगर इसमें हवा नहीं रहेगा तो ये माल ख़राब हो जाएगा।
जी जी जी, नाइट्रोजन, बिल्कुल नाइट्रोजन।
इसमें नाइट्रोजन चाहिए, एयर कंप्रेसर चाहिए, तो ये आपको माल ख़राब हो जाएगा अगर नहीं इसमें डला रहेगा तो। अब बाकी जो मसाला वगैरह होता है वो आपको छः महीना साल भर तक कोई ख़राब नहीं होता, अगर सिर्फ पैक भी कर दिए तो उसमें सिर्फ हवा जाना नहीं चाहिए। ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आपको इससे ज़्यादा आपको पैक करना है, आपको ढाई किलो, तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो ऐसा करना है तो कॉलर टाइप की मशीन होती है जो वेट के हिसाब से जो तौल करके ऊपर में ही आपका हॉपर में ही तौल देगा, हॉपर से माल गिरने के बाद, और तौल के आपको वेट करके माल निकालेगा।
अब सर बात करें कि प्राइस की, तो सबका क्या अलग अलग प्राइस है वो बताइए।
प्राइस जो सर हमारे पास जो मशीन का स्टार्टिंग प्राइस है आपको, जो मान के चलिए आप अगर नॉर्मल मशीन खरीदते हैं हमारे यहाँ से तो मात्र नब्बे हज़ार रुपया में मशीन का स्टार्टिंग प्राइस है हमारे यहाँ। मात्र नब्बे हज़ार से आप हमारे यहाँ से पाउच पैकिंग का बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं। और इसी के रेंज में ऊपर ऊपर जब जाएंगे, जैसा मशीन चाहिए आपको, मॉडलाइज चाहिए, जो भी चाहिए, जैसा चाहिए आपके हिसाब से हम बना करके देंगे, उस हिसाब से आपको रेट बता दिएगा। जब आप हमारे पास आते हैं, जो भी व्यूअर देख रहे होंगे इस वीडियो को, अगर उनको ज़रूरत है कि सर हमको ये पैक करना है, उसके ज़रूरत के हिसाब से हम उसका रेट कैलकुलेट करके आपको बताएंगे कि आपको एक खर्च आएगा।
जी जी।
हम्म, क्योंकि हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग है तो हम मैन्युफैक्चरिंग रेट जोड़ करके आपको बताएंगे। मिनिमम रेट जो स्टार्टिंग है जो नब्बे हज़ार से है, इसका रेट आपको मार्केट में आपको एक लाख पच्चीस से एक लाख तीस हज़ार में यही मशीन मिलता है आपको।
सर अब बात आती है कि आज जो है यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो पड़ी है, बहुत सारे अपने आप को मैन्युफैक्चरर कहते हैं और बहुत सारे डीलर भी हैं जो कि लेके कहीं से देते हैं।
हम्म।
तो सर कहने का मतलब कि लोग आप पे, आपके यहाँ से क्यों मशीन को लें, वो बताइए।
हमारे यहाँ से मशीन लेने का सबसे मेन वजह है कि हम आपके बिहार में पंद्रह साल से हैं, पंद्रह साल से हमारी कंपनी है, एक ट्रस्टेड कंपनी है। ऐसा नहीं है कि हम कोई दो चार महीना से कोई धंधा स्टार्ट कर रहे हैं, दो चार महीना से धंधा स्टार्ट करने वाला बहुत सारे लोग मार्केट में है, ठीक है।
जी
हमारा धंधा पंद्रह साल से है, हमारी पुरानी कंपनी है, ठीक है। तो हमारा आप हम पे ट्रस्ट कर सकते हैं कि पुराना संस्था है, अगर गलत अगर कुछ भी हमारे यहाँ से होता, ठीक है, तो हमारे यहाँ लोग मशीन खरीदने आते हैं। अभी भी आप लोग आए हो तो देखें कितना कस्टमर लोग आए हुए हैं, कोई खरीद कर लेकर जा रहे हैं, कोई इंक्वायरी के लिए आए हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
तो ऐसा नहीं है कि हमारे पास कस्टमर की कमी, हमारे पास दिन भर में कम से कम पच्चीस से तीस कस्टमर आते हैं। हमारे पास ट्रस्टेड ब्रांड के कारण लोग इधर उधर जाना पसंद नहीं करते हैं, जानते हैं कि ये कंपनी पुराना है तो इनके यहाँ जो है कम से कम अच्छा प्रोडक्ट तो हमारे यहाँ मिलेगा ही, लेकिन सबसे मेन बात जो होता है सर, सर्विस। सबसे बेस्ट काम है सर्विस। सर्विस अगर जो भी कंपनी आपको दे रही है, ठीक है, बोलने को सब कोई बोलता है, बोलने के एक दो दो महीना से जो खोला है ना, वो भी बोलेगा कि हम सर, उसके पास लड़का नहीं रहता, भाड़ा पे लड़का हमारे यहाँ से लड़का जाता है, इंजीनियर हमारे यहाँ से लेकर जाएगा, भाड़ा देगा, पैसा देगा कि चार हज़ार पाँच हज़ार रुपया ले लीजिए, हम मशीन यहाँ दिए हैं वहाँ इंस्टॉल करवा दीजिए। हमारे यहाँ इंजीनियर अब देखते ही आते हैं तो कि, कितना लड़का लोग रहता है, तो हमारे पास इंजीनियर का कोई कमी नहीं है। मशीन कोई भी प्रॉब्लम होगा हमारा लड़का जाएगा, आपको सही करके आएगा। तो हम सर्विस में विश्वास रखते हैं। तो मशीन सर ऐसा चीज़ है, मशीनरी आइटम, कि इसमें आप लेंगे तो आपको कुछ ना कुछ खराब होना ज़रूरी है, मतलब होगा ही।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक कोई भी हम चाहे कोई भी दुनिया में कोई भी बंदा बोल दे कि आप मेरा मशीन ले जाइए कभी ख़राब नहीं होगा, ऐसा बोलता है तो गलत बात बोलता है वो, हंड्रेड परसेंट गलत बात बोलता है वो, एकदम पूरा हंड्रेड परसेंट। क्योंकि मशीन आइटम है, जब आदमी हंड्रेड परसेंट हमेशा सही नहीं हो सकता है तो मशीन तो भाई आदमी बनाया है। तो हमारा कहना है कि जब सर्विस आपको बेस्ट मिलेगा तभी आप मशीन को रन कर पाएंगे। मशीन खरीदने से नहीं होता। बहुत सारा लोग बोलते हैं सर मशीन खरीद लिए, मशीन हमारा चला नहीं। अरे चलने का मेन कारण होता है कि मशीन आपका खराब हुआ तो आपको बनाने के लिए आपके पास कोई नहीं गया, आपके पास बनाने के लिए कोई नहीं गया, क्योंकि मशीन बेचने वाला इतना लोग हैं कि उनके पास लड़का है ही नहीं, सिर्फ ऐसा ही दुकान खोल के दो गो तीन गो मशीन रख के दुकान खोल लिए हैं। हमारा यहाँ पे दो दो गोडाउन है, आप देखे भी एक अलग गोडाउन है, एक अलग गोडाउन है, उधर ऑफिस है हमारा यहाँ पे। तो हमारा गोडाउन है, हमारे पास माल भी रहता है, क्योंकि हमारा माल बिकता है इसीलिए हमारे पास गोडाउन है, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसा ही एक दो मशीन पेपर दोना पत्तल वाला रख लेंगे और बोलेंगे कि हम सब मशीन बेचते हैं। तो आप फर्जीवाड़ों से बचे, आप गलत आदमी के पास मत जाइए, क्योंकि वो दस बीस हज़ार पचास हज़ार का सामान खरीद के वो अपने ऑफिस में रख लिया, उसी पे मशीन पे बेच रहा है। तो वो नहीं, आप देखिए कि उनके पास मशीन है कि नहीं है, उनके पास इंजीनियर है कि नहीं, और कितने दिन से कंपनी रन कर रही है। सबसे मेन बात, अगर कोई कंपनी पंद्रह साल से रन कर रही है तो सर ऐसे ही नहीं कर रही है, उनका सर्विस अच्छा होगा, उनके पास कस्टमर होंगे तभी मशीन बेच रहे हैं और इतना दिन से कंपनी रन कर रही है। तो हमारा मेन फोकस होता है सर्विस और कस्टमर को फैसिलिटीज़ देना, आपको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करना, आपको मशीन में कुछ भी टेक्निकल फॉल्ट है उसको सही करवाना, ये हमारा मेन मकसद होता है। हमारा मशीन बेचना मेन मकसद नहीं है। हमारा सबसे मेन मकसद ये भी है कि हम चाहते हैं कि बिहार से रोज़गार पैदा हो, बिहार से जितने लोग बेरोज़गार हैं उनको हम बेरोज़गारी को दूर करें। मेरा मेन मकसद है, हमारा मेन मकसद मशीन बेचना सिर्फ नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारा बिहार के जितने लोग बेरोज़गार हैं वो बिहार में ही रह के बिहारियों लोग को रोज़गार दें, बाहर नहीं जाना है आपको, बिहार के बाहर कमाने नहीं जाना है। अगर आपके पास कुछ पूंजी है तो आप पूंजी लगा करके बिहार में ही रोजगार दीजिए और खुद का मालिक बनिए, खुद का बॉस बनिए।
सर अब जैसे बात करें तो इसके रॉ मटेरियल्स की, तो उसका रॉ मटेरियल सर कहाँ मिलेगा?
रॉ मटेरियल जो होता है सर, इसमें देखिए आपको रिंग्स पैक करना है, पफ्स पैक करना है, कुरकुरे चिप्स जो भी पैक करना है आपको, तो वो भी हम रेडीमेड माल देते हैं। अगर आपको कहीं से मिलता है तो वहाँ से आप ले सकते हैं। मेन रॉ मटेरियल जो इसमें यूज होता है, चाय पत्ती पैक करना है तो चाय पत्ती भी हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, हमारा है जान पहचान के, वो आपको सस्ते दामों चाय पत्ती दे देंगे।
तो इस तरह का हमारे पास है संपर्क के। आ, अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम खुद कुरकुरे बनाएं तो कुरकुरे बनाने वाली भी मशीन है हमारे पास, नमकीन बनाने वाली भी मशीन है, आपको पप्स बनाने वाली भी मशीन है, सारी मशीन भी हमारे पास, हम मशीन भी प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको अभी तो हम वीडियो बना रहे हैं जो हम लोग पाउच पैकिंग के बारे में बता रहे हैं, अब जो कस्टमर का मन में सवाल होगा कि हम नमकीन कहाँ से लाएंगे, कुरकुरे कहाँ से लाएंगे, चिप्स कहाँ से लाएंगे, रिंग्स कहाँ से लाएंगे, तो वो हम प्रोवाइड करेंगे आपको, हम आपको देंगे। नहीं तो हम आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट दे देंगे, जहाँ बनता है वहाँ से आप डायरेक्ट माल मंगवाइए, आप अपना कंपनी का नाम बना करके सिर्फ पैक करके बेच दीजिए। आप आपको सिर्फ पैकिंग अगर करना है तो आपको रेडीमेड माल भी हम दिलवा देंगे। अब मेन बात आता है, आप माल तो ले लेंगे, कच्चा जो माल है कुरकुरे चिप्स वगैरह। अब ये पाउच की बात आती है तो पाउच की जो बात आती है सर, ये पाउच भी हम ही आपको प्रोवाइड करवा देंगे। हमारे पास इन जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उनसे कांटेक्ट भी आपको करवा देंगे, नहीं तो आप बोलेंगे कि नहीं सर सब कुछ आप ही करवा के दीजिएगा, तो हम वो भी करवा के आपको देंगे। हमारे पास इनका, हमारे पास बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं जो पाउच प्रिंटिंग करते हैं और पाउच पैकिंग बनाते हैं, उस सब हमारे पास संपर्क में है। उनको हम नंबर आप बोलिएगा तो नंबर दे देंगे, नहीं तो आप बोलिएगा कि नहीं सर हमको आप ही करवा के दीजिए तो आपको हम करवा के दे देंगे। बहुत सारे कस्टमर होते हैं बोलते हैं नहीं सर हम कुछ नहीं करेंगे, सब आप ही करवा के दीजिए, तो उनका हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है हमारे पास, एक ही आपको Armind Industry में।
जी सर, अब बात करें कि जो इसमें कितना इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कंज्यूम करेगा वो बताइए।
हम्म। हाँ, इसमें इलेक्ट्रिसिटी होता है सर, हाफ एचपी का मोटर होता है जो FFS Machine होता है, और उसमें एक हज़ार वाट का हीटर लगा होता है, और इसमें कुछ नहीं है। और बाकी अगर आप Pneumatic Machine लेते हैं तो उसमें दो एचपी का कंप्रेसर एक्स्ट्रा से लगता है, कंप्रेसर अलग से लगता है, बाकी मशीन सेम होता है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप चीज़ों को काफ़ी एक्सप्लोर करके आप बताइए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे कंपनी में आने के लिए।
दोस्तों ये थे रंजीत सर जो Armind Industry है, पिछले पंद्रह वर्षों से पटना में ये काम कर रहे हैं और साथ ही साथ पटना ही नहीं, दिल्ली के गाज़ियाबाद में सर का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, बनारस में इनका अपना ऑफिस है, पटना में है और साथ में पश्चिम बंगाल के जो हमारे व्यूअर्स होंगे वहाँ सिलीगुड़ी में भी सर का कंपनी है। आप लोग जहाँ से भी होंगे तो आप अपने नज़दीकी सेंटर से संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरे पते के साथ पटना का जो है वो एड्रेस और मोबाइल नंबर दिया रहेगा। दोस्तों आप चीज़ों को अच्छे तरीके से फ़ोन करके जानकारी ले सकते हैं। हालांकि मेरा सलाह रहेगा कि आप फ़ोन करने से पहले थोड़ा सा पैसा खर्च हो, पाँच सौ हज़ार रुपये, आप आके यहाँ चीज़ों को अच्छे से समझें, क्योंकि आप एक अपना इन्वेस्टमेंट लगा के, पैसा आपका है, इन्वेस्टमेंट करके आप अपना पैसा लगा रहे हैं, इसलिए अच्छे तरीके से चीज़ों को पहले समझें और इत्मीनान होने के बाद ये पाउच पैकिंग बिजनेस शुरू करें। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.